हेलो फ्रेंड्स, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज छियालीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके क्वेश्चंस का उत्तर करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहली नज़र में मैंने जब इस हथेली को देखा था तो मुझे बहुत ही प्रभावित की थी। ऐसे इस पर कुछ अच्छे एक्स्ट्रा योग बन रहे हैं जो इस हथेली को बेहद खास बना रहे हैं। सारे विषयों पर चर्चा करूंगा, वीडियो को पूरा देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। सीखने समझने की कोशिश करना क्या मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ। तो सर्वप्रथम मुझे अच्छा ऐसा क्यों लगा, ऐसी इस हथेली में क्या बात थी? सर्वप्रथम तो ग्रहों में बहुत ही सुंदर strength जैसा आप देख पा रहे हैं। दूसरी चीज़ पिंक पाम, तीसरी राजयोग कारक अवस्था, सारे फिंगर के पोड़वे भी आपको उभार लिए हुए नजर आ रहे होंगे। साथ साथ इनके ग्रहों में कितनी अच्छी strength है देखो आप। अगर इस हथेली को प्रेस करोगे तो गद्देदार फील होगा। ऐसे लोग के जीवन में लग्जरी लाइफ तो रहता ही रहता है, साथ साथ एक कंफर्टेबल इनकम भी जीवन भर रहता है। दूसरी चीज़ उसके बाद देखो तो इनकी हथेली पर दो दो सूर्य रेखा, प्रबल दो दो सूर्य रेखा, तो बैठे बैठाए इनकम करने के योग, बैठे बैठाए, ये एक बहुत बड़ी चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, बैठे बैठाए ऐसे लोग इनकम करते हैं अपने जीवन में। और इतनी अच्छी ग्रहों की strength हो जाए, दो दो सूर्य रेखा हो जाए, जिस एज से ये गुजर रहे हैं उस एज से इनकी फिट लाइन कंटिन्यू बेसिस पे साथ हो, तो ऐसे लोगों को पैसे धन की दिक्कत कभी नहीं होती। बैठे बैठाए पैसा आता है, कम मेहनत भी करते तब भी अच्छे खासे अमाउंट में पैसे आ जाते हैं। फिर देखो सबसे स्ट्रांग चीज़ इस हथेली पे इनकी थंब, इनकी थंब बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है। इतनी स्ट्रांग थंब ना कहीं भी रहते हैं तो लीडर बन के रहते हैं। इनकी बोल्ड पर्सनैलिटी होती है, लोग इनको मान सम्मान करते हैं, इनके वर्ड का पालन करते हैं। साथ साथ अगर इनके मुख से कोई बातें निकल जाए तो लोगों को उनका सम्मान करना पड़ेगा, चाहे वो हंस के करे या रो के करे। ये एक पावर होता है इनमें। दो तरह से ये चीज़ें मैं देखता हूँ। पहली चीज़ तो आपकी सूर्य रेखा और आपकी सूर्य माउंट कितनी प्रबल है, वो प्रबल अवस्था में हो जाए, साथ साथ इनकी थंब, ये दोनों अगर प्रबल अवस्था, अवस्था में हो जाए ना, तो ऐसे लोग अगर कुछ लाइफ में नहीं भी करते हैं जॉब के रिगार्डिंग या फिर हायर अथॉरिटी पोस्ट के रिगार्डिंग, फिर भी इनका मान सम्मान प्रतिष्ठा होता है और लोग बाग इनको अच्छे दृष्टिकोण से देखते हैं। ये चीज़ें मैंने बता दी। अब इनका सवाल था, इनका सवाल वैसे कुछ बहुत ज़्यादा नहीं है, इनका आगे के विषय में जानना है। इनको बेसिक्स चीज़ की कोई दिक्कत नहीं है, आगे के विषय में जानना है कि आगे हमारा जीवन कैसा रहेगा। सारी जानकारी दूंगा। छियालीस वर्ष की आयु है और एक तकरीबन अगर मैं इनकी आयु में देखूँ ना तो मैं दिखाता हूँ आपको यहाँ पर से एक लगभग हल्की हल्की सी राहु लाइन का कट था, दो दो इवन दो दो राहु लाइन का कट था, एक चौंतीस में पैंतीसवें में था और एक तकरीबन इनके चालीसवें साल के राउंड था। ये इस समय आपका थोड़ा परेशानी भरा समय आपके जीवन में रहा होगा, ये मैं देख पा रहा हूँ।
और एक तकरीबन अगर आप देखो तो एक छब्बीसवें साल के एज में था, ये नॉर्मल थी, ये बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं की होगी, लेकिन चौंतीसवें वाली तो मुझे राहु लाइन दिख रही थी। इसमें दो तीन केसेस होते हैं। अगर आपकी राहु लाइन हो तो उसमें तीन चीज़ें होती है, या तो आपके स्वास्थ्य की समस्या होती है या छोटा मोटा एक्सीडेंट भी आपका हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन ये सब बहुत केसेस में ऐसा नहीं भी होता है, तो उस विषय पर प्रेडिक्शन देना थोड़ा अनुचित रहता है। अब मंगल की स्थिति को देखनी अति आवश्यक है, तो उस विषय में एक पर्टिकुलर वीडियो आपको बनाऊंगा। लेकिन चौंतीस में पैंतीस में इनका जीवन रेखा पर पूर्णतः कट था इनके राहु लाइन का, तो क्या है ना इनको उसमें परेशानी आई होगी। और एक प्रोग्रेस लाइन भी था तकरीबन, अगर आप देखो इनकी तो बयालीसवें साल की एज में कोई ना कोई प्रगति हुई होगी। फिर उनकी लाइफ लाइन एकदम स्मूथ है और एक प्रगति इनके लाइफ में और है, तकरीबन ये आयु अगर आप बीस साल का ले लो तो सत्तर साल के अराउंड इनकी एक प्रगति और भी है। उसके बाद इनकी जीवन एकदम स्मूथ है। और देखो तो इनकी भाग्य रेखा, इनकी भाग्य रेखा तकरीबन छत्तीस में से बहुत ज़्यादा स्मूथ थी, पहले भी हल्के हल्के अमाउंट में थी। तो बेसिकली घरों में strength है। भाग्य रेखा का तकरीबन पच्चीसवें साल से स्टार्ट हो गया था। ऐसे इंडिपेंडेंसी तकरीबन इनके बीसवें साल से ही आ गई होंगी। अर्निंग तो इन्होंने बीसवें साल के आयु से स्टार्ट कर दिया होगा, उसके बाद से इनकी लाइफ तो स्मूथ थी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी। और उसके बाद मैं एक चीज़ आपको बताऊं तो इनकी हथेली पर ग्रेटर ट्रायंगल बन रहा है, अगर आप ठीक से देखो तो ये वाली, लेकिन हबी हबी हल्का सा कटा कटा अवस्था में, तो ये क्या दर्शाती है ना कि पैसे तो ये खूब कमाते होंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी, लेकिन बचते नहीं होंगे। ये वाली मैं बात बता रहा हूँ आपको। ग्रेटर ट्रायंगल अगर आपका कट जाए, मिस हो जाए या फिर ओवरलैप कर जाए ना, या फिर चीज़ें हट जाएँ, लाइनें जैसे इस हथेली पर है, तो क्या है ना पैसे आप कमाओगे, अच्छे अच्छे अमाउंट पे आपको अपॉर्चुनिटी दिखेगी, पैसे दिखेंगे, पैसे आएंगे भी, लेकिन इतना काम लेके आएंगे ना कि वो पैसे बचेंगे नहीं, ये प्रॉब्लम आती है। तो ये था इनका क्वेश्चन। तो आगे का जीवन में कोई प्रकार की दिक्कत नहीं है। अभी मैं आपको बहुत सी चीज़ें बताने वाला हूँ आपकी हथेली के एनालिसिस में, तो पूरा देखना। तो अब चलते हैं इनके हथेली के एनालिसिस की तरफ, आइए देखते हैं और कौन सी बातें क्लियर होंगी, सारे विषयों पर पूर्णतः चर्चा करूंगा मैं। तो सर्वप्रथम देखें इनके थंब, पहली नज़र में ही ये थंब मुझे बहुत इंप्रेस किए, बहुत ज़्यादा। इतने strong thumb, first phalanx second phalanx, इतना ज़्यादा स्ट्रांग सेकंड, बहुत ज़्यादा मांसल। मैं बार बार बोलता हूँ कि आपका सेकंड फैलेंस अगर स्ट्रांग हो जाए, डिज़ायर्स <clears throat> की लाइनें अगर हो जाए हथेली पर, तो ऐसे लोग का फिर कोई ये नहीं है, मतलब ये लोग आगे ही बढ़ते रहते हैं जीवन में, क्योंकि इनके डिज़ायर्स बहुत रहती है और अपनी सम्मान की रक्षा भी कर पाते हैं और जीवन में सदैव आगे बढ़ते रहते हैं। फर्स्ट फैलेंस बहुत अच्छा, इच्छा शक्ति बहुत प्रबल, कुछ करने की चाह इन लोग में बचपन से रहती है, ज़बरदस्त रहती है। इन लोग के दिमाग इन लोग का बहुत तेज़ चलता है, सोचते रहते हैं क्या करूँ क्या करूँ, कैसे नाम कमाऊँ, कैसे पैसे कमाऊँ, ऐसे वाली स्थिति रहती है। एक खड़ी लाइनें हैं इनके थंब पर, तो एक सीधी लाइन क्या इंडिकेट करती है कि, और इतनी स्ट्रांग थंब, जो भी ये हैं अपने पराक्रम, अपने तेज और अपने मान सम्मान, जो भी इन्होंने अपने जीवन में अचीव किया है अपने बल पे, इनको कोई विशेष सपोर्ट नहीं मिला हुआ इनके जीवन में।
फिर देखो इनके हथेली पर समझदारी के लोग तो बहुत ही सुंदर अवस्था में आ रही है। तो ऐसे लोग काफ़ी ज़्यादा समझदार होते हैं, चीज़ों को समझ के सोच के करते हैं और कभी भी कभी भी ऐसे लोग निर्णय लेते हैं ना तो ये लोग का मतलब एक होता है बेवकूफ़ी वाला कोई निर्णय नहीं होता है। हाँ कभी कभार कुछ ग्रहों दृष्टिकोण में अगर कुछ दोष आए तो हो सकता है वो मैं बताऊंगा क्यों, लेकिन ऐसे लोग सदैव कोशिश करते हैं कि मैं समझदारी पूर्वक करूं और इन लोग को आप बुड़बक कभी नहीं बना सकते। ये लोग दे देते हैं, ये लोग सब चीज़ समझते हैं। ऐसा होता है ना कि मान लो आपकी अच्छाई मुझे दिख रही है, वो मैं बताऊँगा कहाँ से दिख रही है। ये बहुत अच्छे व्यक्ति है। और दो तीन चीज़ें मैं आपको बताता हूँ, ये खड़ी लाइनें हैं ना, ये भी इंडिकेट करती है ऐसे पर्सन बहुत अच्छे हैं। इनको आप तो बोल, आपको लगेगा कि मैंने तो इनको बेवकूफ़ बना दिया, मैंने तो इसको पैसा ठग लिया, लेकिन ये सब समझते हैं, फिर भी ये देते हैं क्योंकि इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता उस चीज़ से। ये जानते हैं कि आप इनसे ठग रहे हैं, इनको सब चीज़ पता होता है, लेकिन फिर भी ये लोग दूसरे के लिए करते हैं क्योंकि इनकी ये नेचर है। फिर देखो इनके हथेली पर इनकी सैटर्न और शून्य में अटैचमेंट है, तो ये बेसिकली क्या इंडिकेट करती है, ये आपके कैलकुलेटिव पर्सनालिटी को इंडिकेट करती है। कैलकुलेशन अच्छा होगा, यहाँ पर से गैप है तो खर्च वगैरह तो बहुत होंगे, इसमें तो कोई डाउट नहीं है। जुपिटर फिंगर हल्की छोटी रह रही है, माउंट में प्रबलता है तो वैल्यू मान सम्मान सत्कार इनके जीवन में मिलने वाला है, ये तो गारंटी वाली बात है। हाँ, थोड़े जुपिटर के लिए आपको रेमेडी करने की आवश्यकता मैं बताऊंगा क्यों। <coughs> सन फिंगर एकदम बड़ी है तो क्या है ना, इनकी हिम्मत ही नेचर को इंडिकेट करती है, हिम्मत तो निसंदेह बहुत ज़्यादा। बुध फिंगर लगभग फर्स्ट फैलेंज तक पहुंचा है तो कम्युनिकेशन स्किल वाइज ऐसे लोग बहुत ही ज़्यादा प्रबल होते हैं। अगर ऐसे लोग से आप बात करोगे तो बहुत ज्ञानी प्रतीत होंगे ऐसे लोग। फिर देखो इनके बृहस्पति स्टार्टिंग फेज में पारिवारिक समस्या होंगी, लेकिन हायर एजुकेशन के योग आ रहे थे तो क्या है ना, फिर भी यहीं तक थी। तो ये बेसिकली ऐसे लोग डिग्री तो ले लेते हैं, लेकिन थोड़ी बहुत कमी रह जाती है, थोड़ा और पढ़ना चाहिए होता है, लेकिन ड्यू टू फैमिली कंडीशंस ऐसे लोग के जीवन में वो चीज़ें पूरी नहीं हो पाती। फिर देखो इनके हथेली पर एक प्रबल स्क्वायर बन रहा है यहाँ पर से, ये हल्का सा, तो ये क्या है ना, जुपिटर की नेगेटिविटी को दूर करेगा। मैं बार बार कह रहा हूँ, अगर आपका स्क्वायर बन जाए किसी भी एज में ये बनता है ना, तो आपके जुपिटर की नेगेटिविटी को वो दूर करता है। तो हल्की फुल्की अमाउंट पे जो वैल्यू मान सम्मान में कमी थी, अब वो उसमें इंक्रीजमेंट होगी। फिलहाल अभी बहुत ज़्यादा ताकतवर नहीं है, बहुत ज़्यादा strength वाली नहीं है, इसके पूर्णतः फल तो फिलहाल नहीं है, लेकिन आने वाले समय में इनके अच्छे फल होंगे, अच्छे अमाउंट में वैल्यू मान सम्मान सत्कार मिलेगा। एक लाइन है तो सिक्स सेंस बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग होता है, धर्म की आस्था रहती है, धर्म कर्म के प्रति बहुत ज़्यादा अच्छी आस्था रहती है और लोगों के प्रति ये करना चाहते हैं, जो ही करे एक रुपया ही दे या एक हज़ार दे, ये करना चाहते हैं, मदद करना चाहते हैं। यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति काफ़ी ज़्यादा मेहनती, लेकिन यहाँ से उभारे तो हल्की फैट गेन भी कर सकते हैं। मैं इनको एक्सरसाइज का एक सजेशन दूंगा। फिर देखो इनके हथेली पर कुछ लाइनें हैं तो जीवन का लास्ट पीरियड रॉयल्टी रॉयल्टी के साथ कटने वाला, जीवन का लास्ट पीरियड में किसी प्रकार की विशेष समस्या नहीं आने वाली, स्मूथली कटेगा जीवन रेखा और पिंक स्पाम है, स्क्वायर स्पाम है, उस आधार से भी ये बताया जा सकता है। और एक इनकी देखो ये वाली, ये हल्की आगे इनके शुक्र वलय, तो ये प्रॉपर देखो ये ऐसे शुक्र वलय क्या इंडिकेट करती है, ये शुक्र वलय की तरफ से निकल के आ रही है तो ये यहाँ तक आ गई।
तो ये बीस से कटी तो नहीं, लेकिन फिर भी प्रॉपर नहीं है। तो क्या ना पच्चीस से अट्ठाईस वर्षों के बीच में किसी ना किसी प्रकार की सामाजिक अवहेलना। और एक तरफ़ से मैं एक चीज़ और बताता हूँ, ये शुक्र वलय हो जाए और शुक्र की प्रबलता आपकी हथेली पर हो जाए, ये ऐसे शुक्र वलय जो है ना, ये ऐसे यहाँ तक आ गई है, ये कहीं कटाक्ष नहीं है, पूरी नहीं है तो लेकिन ये कहीं कटाक्ष नहीं है। अगर बीस से कटती है ना ऐसे वाई, तो इसमें आपको पच्चीस वर्षों के बाद हानि होने के प्रबल चांसेस बनते हैं। लेकिन इस शुक्र वलय का क्या फल आएगा ना, मूलतः पच्चीस वर्षों के बाद अगर आपके शुक्र में प्रबलता हो और शुक्र वलय ऐसी स्थिति में हो, तो मैं बता रहा हूँ कि ऐसे लोग को, जैसे आप पुरुष हैं तो आपको महिलाओं से बहुत धन लाभ होगा, वो आपके लिए काफ़ी लकी साबित होंगे। जितनी महिलाएँ से आप संपर्क में रहोगे, चाहे वो आपकी दोस्त हैं, मित्र हैं या आपके साथ उनके साथ आप रिलेशन में रहो, उनसे आपको काफ़ी धन लाभ होगा आपके जीवन में, काफ़ी ज़्यादा। और इन लोग से आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा भी होगा, ये लोग आपके लिए काफ़ी लकी साबित होंगी इस अवस्था में। ये मैं एक बहुत बड़ी चीज़ बता रहा हूँ, मैंने बहुत केसेस में देखा है कि ऐसे लोग को, जैसे आप पुरुष हैं तो आपको महिलाओं से लाभ होगा, अगर आप महिलाएँ तो आपको पुरुषों से बहुत लाभ होगा, ये वाली स्थिति। और मैं अब, अब मैं एक चीज़ आपको और बताता हूँ कि ऐसे शुक्र हो जाए, ऐसे शुक्र वाले हो जाए, तो ये लोग जिसके भी संपर्क में रहेंगे, जो भी महिलाओं के, वो भी उन्नति करेंगी और आप लोग का जीवन भी स्मूथ रहेगा, चाहे आपके मित्र हों, दोस्त हो, वो आपके लिए लकी साबित होंगी। उसके बाद मैं बताऊँ तो सन लाइन, तो एक लाइन ऑफ एजुकेशन है, तो क्या है ना, बेसिकली आपकी धरातल के नॉलेज को इंडिकेट कर रही है। दो दो सूर्य रेखाएँ हैं, तो आपकी सबसे बड़ी बात मैं आपको बता रहा हूँ, कंफर्टेबल इनकम जीवन में तो रहती ही रहती है, कम मेहनत में ज़्यादा पैसे आते हैं, बैठे बैठाए धन संपत्ति आने के योग बनते हैं। दो दो सूर्य रेखा मतलब आपकी मेहनत तो वहाँ से, अगर आप कम भी करोगे ना आपको ज़्यादा फायदा होगा, ये बहुत अच्छी स्थिति है। और दोनों क्लियर है, दोनों क्लियर। सूर्य बुध की स्ट्रांग, बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है तो बहुत समझदारी से कार्य करते होंगे, इम्यून सिस्टम बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग होगा इनका, नर्वस जल्दी नहीं होते होंगे। और सबसे बड़ी बात है ना कि मतलब खड़ी लाइनें हैं, तो कम्युनिकेशन स्किल वाइज अच्छी है, पैसे मैनेज करने में तो ज़बरदस्त है, कहीं से पैसा निकाल के ले आएंगे, इनको बस पता होना चाहिए कहाँ से पैसा आना है, बस ये वहाँ से पैसा ले आएंगे, इतनी ज़्यादा तेज़ तर्राक होते हैं। मंगल की बहुत अच्छी प्रधानता है, दोनों मंगल अच्छी, ज़मीन जायदाद घर वकर घर वर तो एक बना ही पाएंगे। और मंगल की प्रधानता होने के बाद बेसिकली एनर्जी अच्छी रहती है, लॉजिकल रहते हैं, स्वस्थ जीवन व्यतीत करते हैं, जीवन भर इनको ज़्यादा मेडिकेशंस लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, लोग काफ़ी स्वस्थ फील करते हैं और आगे भी ये स्वस्थ ही रहते हैं और लाइफ स्पैन अच्छा होता है, आयु बहुत अच्छी होती है। चंद्रमा अच्छी है तो अच्छे व्यक्ति हैं, बहुत ही अच्छे व्यक्ति हैं, मान सम्मान देने वाले, मान सम्मान पाने वाले, लोगों के लिए भला करने वाले, इंसानियत की भावना रहती है और ये लोग को इंसान कहा जा सकता है, इन पर ट्रस्ट किया जा सकता है, इतने अच्छे व्यक्ति हैं ये लोग। और इस दोनों में उभार है तो जीवन में चंद्रमंगल मतलब लक्ष्मी कारक अवस्था इनके लक्ष्मी योग का निर्माण करके चंद्रमंगल बृहस्पति में प्रधानता हो जाए तो जीवन में पैसे की आगमन रहती है, सदैव इन लोग के पास पैसा आता है। सुबह उठ के मना ले कि मेरे पास पैसा नहीं है, ईश्वर इनको दे देंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब आप बोलोगे कि आज क्यों नहीं दिया, मतलब आपको दे देंगे, ऐसा मत मत बोल देना कि मैं तो सर रोज़ मनाता हूँ, मेरी हथेली पर भी ऐसे को मुझे तो पैसे नहीं आते। तो आप अगर अरबों रुपए मांगोगे तो कहाँ से आएंगे, लेकिन एक बेसिक नीड्स की पूर्ति आपको हो जानी है।
फिर देखो इनके हथेली पर शुक्र बहुत ज़्यादा स्पेस ली हुई है तो वही बात आ रही है लग्जरी के सुख, जीवन भर ऐसे लोग ऐश में कटता है। पैसा नहीं भी रहे तो फिर भी इन लोग को जीवन में कोई प्रॉब्लम समझ नहीं आती, पैसा आ जाता है और जीवन भर इनकी कंफर्ट रहती है, लग्जरी लाइफ का सुख रहता है, मतलब सब चीज़ें रहती है जीवन में। लग्जरी लाइफ में कुछ लाइनें भी बन रही है, अच्छी अवस्था होती है, शुक्र पर कोई विशेष दिक्कत नहीं है, तो विशेष में कोई फैमिली टेंशन इनके हथेली के माध्यम से नहीं देख पा रहा हूँ। फिर देखो इनके मंगल की अवस्था बहुत अच्छी है, ज़मीन ज़्यादा चाहेंगे तो बना पाएंगे और विशेष ये लोग फालतू का टेंशन भी नहीं लेते, ये लोग साफ सुथरा जीवन व्यतीत करते हैं और ये लोग जब बात करोगे ना तो पॉजिटिविटी नज़र आएगी, हमेशा सदैव पॉजिटिविटी आपको नज़र आएगी कि इतने पॉजिटिव इंसान होते हैं। स्टार्टिंग फेज थोड़ा तकलीफ दे रहा था, कुछ दबाव रहा होगा इनके तकरीबन बीसवें साल के बाद वहाँ से इनकी अर्निंग शुरू हो गई थी। काफ़ी अच्छे अमाउंट में मैं देख पा रहा था, तकरीबन बयालीसवें वर्ष में एक प्रोग्रेस लाइन भी थी, उसके बाद इनकी जीवन रेखा काफ़ी स्मूथ चल रही थी, कोई कहीं दिक्कत वाली बात नहीं, फिशनुमा आकृति का फॉर्मेशन है, तो ऐसी अवस्था भी अगर हो जाए तो व्यक्ति आकस्मिक धन लाभ की स्थिति क्रिएट हो जाती है, बन जाती है। पिंकिश पाम है तो कहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, पिंकिश पाम है। स्क्वायर है, जीवन का प्रारंभिक समय थोड़ा तकलीफ दे रहता है, लेकिन आगे चल के ये अपने बलबूते बहुत ही आगे बढ़ते हैं, ये तो गारंटी वाली बात है। फिर देखो इनके हथेली पर इनकी माइंड रेखा, माइंड रेखा मैं इनको समझाता हूँ क्या बन रही है। देखो इनकी माइंड रेखा ऐसे यहाँ से आ गई, यहाँ पर से निकल गई, समझ पा रहे हैं, और हार्ट लाइन हल्की सी माइंड रेखा में अटैच कर गई। तो जब ऐसी वाले कुछ स्थिति बनी ना तो ये काफ़ी ज़्यादा इमोशनल होते हैं, दिमाग से ज़्यादा दिल को इंपॉर्टेंस देते हैं, ये वाली मैं बात बता रहा हूँ। बहुत ज़्यादा इमोशनल, और जिससे प्यार करेंगे उसको कभी नहीं भूलेंगे, उसका सदैव सम्मान करेंगे, मान सम्मान करेंगे। और ऐसे लोग जल्दी किसी से इंटरेक्ट करते नहीं, करते हैं तो इनके दिल में वो सदैव रहते हैं, उनके लिए कभी ये बुरा नहीं सोच सकते, चाह के भी नहीं। ये लोग सबके लिए अच्छा सोचते हैं। ये लोग, मैं बता रहा हूँ ना कि मूल बात मैं आपको बता रहा हूँ, इनके दिमाग से ज़्यादा इनके ऊपर दिल हावी रहता है, मतलब ये लोग दिल से ज़्यादा कार्य करते हैं। और माइंड रेखा भी अच्छी है, प्रबल अवस्था में है, थोड़ी सी दबाव थी पैंतीस से अड़तीसवें वर्ष तक में दिख रही थी हमें, उसके बाद इनकी माइंड रेखा स्मूथ हो गई थी, कन्फर्म वाली बात है। हार्ट लाइन भी अच्छी है, तो ना तो बहुत ज़्यादा इमोशनल ना तो बहुत ज़्यादा रूड, लेकिन जब ये अटैच कर जाए तो इमोशनल तो रहते ही हैं, तो एक इमोशनलिटी रहेगी सेवेंटी परसेंट के राउंड, और दिल से ही सोच के ज़्यादा ये लोग कार्य करते हैं। दिमाग में सेट कर गया, दिल में सेट कर गया, दिमाग में सेट कर गया तो नहीं भी करेंगे, दिल में सेट कर गया तो ज़रूर करेंगे। विष्णु योग का फॉर्मेशन है तो धार्मिक आस्था रहेगी, भगवान के प्रति अच्छी स्नेह रहेगी और रूटीन को फॉलो करने वाले इंसान होते हैं। लक लाइन इनकी चल रही है तकरीबन पच्चीसवें वर्ष से एक्टिवेट थी और उसके बाद छत्तीसवें वर्ष से अच्छी अमाउंट में थी और दो दो तीन तीन बन रही है, तो वह जीवन भर कंफर्टेबल इनकम रहेगा, कहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एक मल्टीपल प्रॉपर्टी का योग इनके पैंतालीसवें के बाद डेवलप कर रहे हैं, उससे पहले भी ये बना सकते हैं, तो कुछ प्रॉपर्टी वगैरह ये ज़रूर बना पाएंगे अपने जीवन काल में। फिर मैं देखो तो कुछ बुद्ध रेखा इनकी दिख रही है हमें कटी कटी, तो लेकिन बुद्ध रेखा तो पैसे के आगमन रहेगी, लेकिन ये थोड़ी सी पेट की समस्या भी देती है, गैस्ट्रिक की प्रॉब्लम रहती है, अपच की समस्या रहती है। राजयोग हथेली हो जाए तो लोअर बैक पेन, अपच और थोड़ी वो जॉइंट जॉइंट पेन की भी समस्या इनको झेलनी पड़ती है इनके जीवन में। लेकिन ग्रेटर ट्रायंगल बन तो रहा है हल्के हल्के अमाउंट में, तो पैसा आएगा, लेकिन खर्च की स्थिति बहुत रहेगी, धन भंडार है तो पैसे जमा करना चाहेंगे लेकिन ये जमा करने में थोड़े विफल रहेंगे, अपना ही कार्य करेंगे। बेसिकली ऐसे लोग अपने ऊपर ही ज़्यादा खर्च करते हैं। तो ये था इनकी हथेली का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे से परामर्श लेना चाहते हो तो हमारा watsap number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।